अध्याय पहला श्लोग उन्नीसवा इन विभिन शंखों की ध्वनी कोलाहल पूर्ण बन गई जो आकाश तथा पित्वी को शब्दायमान करती हुई धृतराष्ट के पुत्रों के घृदे को विदिर्ण करने लगी जब भीश्म तथा दुर्योधन के पक्ष में अन्यवीरों ने अपने अपने शंख बजाये तो पांडवों के हृदे विदिर्ण नहीं हुएं ऐसी घटनाओं का वर्णन नहीं मिलता किन्तु इस विशिष्ट श्लोक में कहा गया है कि पांडव पक्ष के शंखनात से धृतराष्ट के पुत्र के रिदे विदिर्ण हो गये इसका कारण स्वयम पांडव और भगवान कृष्ट में उनका विश्वास है परमेश्वर की शरण ग्रेहन करने वाले को किसी प्रकार का भै नहीं रह जाता चाहे वह कितनी ही विपत्ती में क्यों नहो